कभी सचिन पाइलेट को सरेंडर किया था डकेट जगन ने नमस्कार दर्शो को स्वागत थे आपका राजस्थान समवाद में मैं हूँ आपके साथ विनीता अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जिसके आने से पूरे गाउं की बतिया बंद हो जाती थी जिसके आने से पुलीस भी थर-thर कापती थी जिसने कभी जूर्म की दुनिया चोर दी थी लेकिन एक बार फिर से वही सक्स प्राइम की दुनिया में लोट आया है ये सक्स कोई और नहीं बलकि कुख्यात डकैत जगन गुर्जर है जिस जगन गुर्जर को देखते ही पुलीस के पसीने छूट जाया करते थे यहां जगन गुर्जर एक बार फिर धौलपूर से जुर्म की दुनिया में अपना कदम रखा है इस बार जगन के शैतानी तेवर धौलपूर के डांग शेतर के करनपूर साइका पूरा गाउं में देखा गया जहां जगन डखैत ने दो महलाओं से मारपीट की और उन्हें निर्वस्त कर गाउं में घुमाने की हैवानियत भरी बारदात को अंजाम दिया बारदात को अंजाम देने के बार डखैत को भागने में काम्याबी मिली और हर बार की तरह इस बार भी पुलीस डकैत के पीछे पीछे दोरती रही हाला कि इस बार चंबल के बिहरों में पुलीस के डकैत को खेर लिया और उसके बाद मुटभेर हुई मुटभेर में दोनों तरब से लगातार फाइरिंग होती गई लेकिन डकेज जगन पुलीस की गिरब से अभी तक बाहर है आतन के प्रियाय बने कुख्यार डकेज जगन गुर्जर ने 9 साल पहले अपनी बेटी की शादी करते समय कसम खाई थी कि वो ये अब जूर्म की दुनिया छोड़ देगा इससे पहले ये तीन बार सेरेंडर भी कर चुका है लेकिन उसने हर बार जूर्म को वापिस से अपना लिया एक बार फिर से जगन गुर्जर ने उस वक्त के सांसर सचिन पाइलेट को सेरेंडर किया था 2009 में केमरी गाउं के जगनात मेले में गगन ने सचिन पाइलेट को सेरेंडर किया था लेकिन इगवार फिर जगन का खौफ धौलपूर में पैदा हो गया है क्या आपका बिजनस आपके मन मताबिक मुनाफ़ा नहीं दे रहा क्या आपका बिजनस लोगों तक नहीं पहुँच पा रहा तो आपको चाहिए अपने बिजनस के लिए एक शांदार वीडियो अड़र्टाइजमेंट मिशी मीडिया सलीशन्स देगा आपको आपके बिजनिस के लिए शांदार वीडियो एडविटाइस्मेंट वो भी बेहत किफायती दामों पर जारा जानकारी के लिए कॉल करें 900-1299672 और विजिट करें मिशीमीडियासलीशन्स.com